अस्पताल new life multi speciality hospital में हुई आगजनी से आठ लोगों की मौत हो गई। मामले में जिला प्रशासन पर सवाल उठने लगे हैं। आखिर कैसे एक सेमी कमर्शियल प्लांट पर अस्पताल की एनओसी प्रदान कर दी गई? निजी नर्सिंग होम, अस्पताल, क्लिनिक के मापदंड पर जबलपुर के पूर्व सीएमएचओ डॉक्टर बीएस चौरसिया से खास बातचीत की हमारे संवाददाता संजय साहू ने।
जबलपुर के new life multi speciality hospital में जिस प्रकार का हादसा हुआ है, उस हादसे को लेकर हम पहुँचे हैं आज जबलपुर के पूर्व CMHO doctor B S Chauhan के पास। हम उनसे समझने और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर किस प्रकार की ये जो वो देते हैं, मान्यता देते हैं, वो किस प्रकार से देते हैं और क्या स्थिति बनी। सर, आपने जिस प्रकार से सुना होगा कि ये एक हादसा हुआ है जबलपुर में, अगर बात करें तो किस प्रकार से मान्यताएं दी जाती हैं हॉस्पिटल को?
मान्यताएं का एक स्टैंडर्ड और जो शासकीय संस्थाओं के लिए जो नियम कानून बने हुए हैं उनका पालन करना होता है। और उन्हीं गाइड वही जो हमारी स्वास्थ्य विभाग में भी जो गाइडलाइंस हैं उनका हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करते रहते हैं। और समय समय पर जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं या हमारे उसमें सभी आते हैं, हमारे सरकारी अस्पताल भी हैं, तो जो स्टैंडर्ड गाइडलाइन है, स्टैंडर्ड उनके जो पैरामीटर्स हैं, उनको हमें समय समय पर देखना है कि वो सभी नियम सही तरीके से फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, या अगर कहीं सुधार की आवश्यकता है तो हमें उसको उनको लिखित में इन्फॉर्म करना होता है और उनको फिर उसको उस गलती या उस कमी को दूर हुई कि नहीं उसको वेरीफाई करना पड़ता है।
सर, बात करें जिस प्रकार से 1850 स्क्वायर फीट का एक हॉस्पिटल था, उसको मान्यता दे दी जाती है, क्या नाम्स के अंतर्गत आते हैं ये?
नहीं, अब ये जैसा हमने सुना कि शायद ये कोविड के टाइम खुला हुआ था, हॉस्पिटल खोला गया और अब तो कोविड का समय नहीं था तो हॉस्पिटल चल रहा है। अब अपन ये भी नहीं कह सकते कि कोविड का समय ख़त्म ख़त्म हो गया, क्योंकि कोविड के दूसरे वेरिएंट आ गए, फिर से वापस आने का है, तो उसको बंद करना या चालू रखना ये तो एक अलग चीज़ है, वो तो पूरी जो समिति है वो उस पर निर्णय करेगी। पर ये ज़रूर है कि उसमें जितनी स्पेस है, जितने बिस्तर हैं, उतने प्रपोर्शनेट थे कि नहीं थे, उस पर एक बार जानकारी लेना आवश्यक है।
तो ये थे पूर्व सीएमएचओ जबलपुर के डॉक्टर बी एस चौहान जी, जिन्होंने कहा है कि उनको जांच में पूरा विश्वास है और जांच होती है और जांच होकर ही रहेगी और उसमें जो भी दोषी होंगे उनको भी सज़ा मिलेगी, ये उनका कहना है। जबलपुर से हमारे सहयोगी देवेंद्र विश्वकर्मा के साथ संजय साहू, INH news.
और वक्त है चार मिनट में चालीस खबरों का।